Brought to you by Cricket.com.
मेरी ऐप में तो मस्त बोनस मिलते हैं।
Register and get 2500 welcome bonus. Khelo Asli Fantasy on cricket.com. Download cricket.com now. खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है। जिम्मेदारी से खेलें।
Hello and welcome to Sports Tak. आप पीछे मेरे तस्वीर देख रहे हैं, यहाँ पर आपको एक तरफ दिख रहे हैं SANJU SAMSON और एक तरफ हार्दिक पांड्या। और देखिए वक्त वक्त की बात होती है, हार्दिक पांड्या कुछ टाइम पहले तक भारत के टी ट्वेंटी में कप्तान थे, अभी भी एज ऑफ नाउ अगर आप देखें तो इंडिया के वाइस कैप्टन हैं। लेकिन अब सडनली आप देखें कि जो चर्चा बार बार फैंस कर रहे होते थे और जिन पर शायद लोग कहते थे कि यार आप क्यों ऐसी बात कर रहे हो बेवजह ही, ठीक है संजू तो अभी टीम में ही नहीं है। और संजू को वैसे by the way India T twenty की टीम में जगह बनाने का भी संघर्ष होता है। अगर आपको मैं याद दिला दूं तो एशियन गेम्स में जो टीम गई थी भारत की, उस तक में SANJU SAMSON के लिए जगह नहीं थी। लेकिन अब सडनली बात हो रही है कि इंडिया की टी ट्वेंटी टीम में WICKET KEEPER बल्लेबाज क्या SANJU SAMSON तो जो है इंडिया के कप्तान होने चाहिए। ये बड़ा इंटरेस्टिंग टेक है। और अगर आप मुझे ऐसे देख रहे हैं कि मैं राजस्थान रॉयल्स की ये मैंने टी शर्ट भी पहनी हुई है तो मैं उनका पीआर करने आया हूँ, तो ये मैंने नहीं कहा है। और ये मैं आपको बता दूं, ये कहा है हरभजन सिंह ने। हरभजन सिंह ने ट्वीट करके जब राजस्थान रॉयल्स मुकाबला जीती अपना मुंबई इंडियंस के खिलाफ, जहां पर SANJU SAMSON नॉट आउट गए, तो हरभजन सिंह ने दो चीज़ें वहां पर कही। उन्होंने कहा पहली चीज़ कि भाई ये यशस्वी जायसवाल की जो नॉक है वो एक प्रूफ है कि क्लास इज परमानेंट। उन्होंने कहा है कि भाई यशस्वी जायसवाल कमाल के खिलाड़ी हैं। और दूसरा उन्होंने कहा है कि कोई भी DEBATE नहीं होनी चाहिए कीपर बैटर के लिए। तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि SANJU SAMSON वॉक इन करते हैं इंडियन टीम में टी ट्वेंटी WORLD CUP के लिए, यशस्वी जायसवाल के लिए भी उन्होंने चीज़ कही। लेकिन उसके बाद जो इंटरेस्टिंग चीज़ उन्होंने कही, उन्होंने कहा है कि and also groomed as next T twenty captain for India after Rohit Sharma. और वो आप लोगों से पूछ रहे हैं कोई शक, तो SANJU SAMSON की कप्तानी ने इतना प्रभावित किया है हरभजन सिंह को। और आपको पता है कि हार्दिक पांड्या अभी जो हाल फिलहाल में आप देख रहे हैं मुंबई इंडियंस में इंडिया के वाइस कैप्टन जरूर हैं, लेकिन अब क्या वो अगले कप्तान रहेंगे इस पर सवाल ज़रूर खड़े हो चुके हैं, क्योंकि थोड़ा सा फॉर्म आप देखेंगे, फिटनेस आप देखेंगे तो बहुत सारे सवाल हार्दिक पांड्या पर उठ रहे हैं। लेकिन एक तरफ SANJU SAMSON है जिनको अगर ये आईपीएल सीजन स्टार्ट होने से हम पहले कहें तो शायद उनके पास बस ये एक था कि भाई वो रेस में आ सकते हैं, बट उन्होंने परफॉर्मेंसेस जो दी कमाल की और जिस तरीके से राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी करी है, राजस्थान रॉयल्स इस टाइम टेबल पर जो है टॉप पर है, आठ में से सात मुकाबले जीत चुकी है। और SANJU SAMSON as batter as leader हर एक बॉक्स को टिक कर रहे हैं। जो हम मुकाबले की बात करें मुंबई इंडियंस, वहां पर भी जब जॉस बटलर का विकेट गिरा तो एक समझदारी भरी पारी खेलनी थी, वो आकर खेले, यशस्वी जायसवाल के साथ पार्टनरशिप लगाई और इंश्योर किया कि वहां से नॉट आउट गए। इस सीजन SANJU SAMSON जो कंसिस्टेंसी मिसिंग रहती थी उनकी बल्लेबाजी में वो भी दिखा रहे हैं। तो एक बार SANJU SAMSON के जो है आंकड़े भी आपको दिखाते हैं कि इस सीजन के अगर आप टॉप रन गेटर्स देखें तो आपकी स्क्रीन पर हैं। SANJU SAMSON वहां पर चौथे नंबर पर आते हैं, आठ मैच में आठ पारियां हैं, तीन सौ चौदह रन उनके लग चुके हैं।
हाई स्कोर है उनका 82 नॉट आउट। एवरेज आप देखिए बासठ दशमलव एट जीरो, ऑब्वियसली क्योंकि वो नॉट आउट भी रहे तो इसलिए एवरेज उनकी शानदार हो चुकी है। और स्ट्राइक रेट एक सौ बावन दशमलव चार दो, तो भाई स्ट्राइक रेट भी कमाल का है। और इंडियन टीम अलग अलग कॉम्बिनेशन तलाश रही है, जहां पर कभी कभी हम बात करते हैं तो बात करते हैं यार कि WICKET KEEPER की जगह शायद वो वन टू थ्री में बने तो SANJU SAMSON तीन भी खेलते हैं। हाँ, अब वो फिनिशर वाला रोल वो SANJU SAMSON के लिए नया रहेगा टी ट्वेंटी के लिहाज से अगर आप देखें। बट इंडियन टीम उनको, क्योंकि जब टी ट्वेंटी WORLD CUP का साल होता है तो वनडे खिलाती थी और वनडे के WORLD CUP का साल होता है तो टी ट्वेंटी खिलाती थी। बट इस बारी ऐसा लग रहा है कि हो सकता है टी ट्वेंटी WORLD CUP के साल में वो टी ट्वेंटी खेल जाएं। तो वहां पर जब वनडे जब उन्होंने खेले तो वो उन्होंने नीचे की पोजीशन पर खेले हैं, वो नंबर पाँच छः की पोजीशन पर खेले। और आपको याद आएगा कि साउथ अफ्रीका में वनडे सीरीज डिसाइडर का उनका वो शानदार शतक, जहां पर कंपोजर भी दिखाया, बाद में अटैक भी किया, जबरदस्त पारी खेली थी। लेकिन अब टी ट्वेंटी WORLD CUP के लिहाज से आपको क्या लगता है कि SANJU SAMSON ही होने चाहिए WICKET KEEPER बैटर? एक रेस रेस जो है साफ तौर पर है SANJU SAMSON और ऋषभ पंत के बीच, तो उसमें आपको क्या लग रहा है कि कौन ज्यादा बेहतर विकल्प रहेगा भारतीय टीम के लिए? और इस बात पर भी आप बताइए, हरभजन सिंह ने जो कहा है कि भाई रोहित शर्मा के बाद SANJU SAMSON भारत की टी ट्वेंटी जो टीम रहेगी भारत की, उसकी कप्तानी के लिए आपको किस तरीके की दावेदारी लगती है? और क्या आपको यह भी लगता है कि जैसे हार्दिक पांड्या जब टाइटल जीते थे गुजरात टाइटंस के साथ तो बिल्कुल रेस में आगे निकल गए थे, तो अगर SANJU SAMSON ipl जिता दे राजस्थान रॉयल्स को तो क्या वो होंगे टी ट्वेंटी WORLD CUP के बाद इंडिया के टी ट्वेंटी कैप्टन? इस मुद्दे पर अपनी राय जरूर दें और वीडियो इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक भी करें, शेयर भी करें। स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।